नमस्कार, मैं doctor Aabha Gupta, associate professor home science, government Meera girls college. आज जो व्याख्यान दे रही हूँ उसका विषय है TYPES OF COMMUNICATION अर्थात संचार के प्रकार। इसके अंतर्गत हम विभिन्न प्रकार के संचार जिनका उपयोग विभिन्न प्रयोजनों में दैनिक जीवन में किया जाता है उसके बारे में जानेंगे। हम अपनी डे टू डे रूटीन के अंदर कई तरीके से अपने मनोभावों को, विचारों को प्रेषित करते हैं दूसरे तक, चाहे वह एक व्यक्ति हो, चाहे वो स्वयं के साथ संप्रेषण करना हो, या एक ग्रुप है, समूह है, अथवा कई सारे संचार हम लेते भी हैं जिसके अंतर्गत जनसंचार एक महत्वपूर्ण प्रणाली है। इस तरीके से विभिन्न प्रकार की संचार प्रणालियाँ या संचार प्रकार हैं जो हमारे दैनिक जीवन को प्रभावित करते हैं। संचार मानव जीवन की बुनियादी ज़रूरतों में से एक है जिसके न होने की स्थिति में मानव अधूरा होता है। हमने अपने पहले व्याख्यान में भी देखा कि संचार जो है वो सिर्फ देखना सुनना ही नहीं है, इसके अलावा जो आप सोचते हैं, आप अभिव्यक्त करते हैं, ये भी संचार का माध्यम है जिसके अंतर्गत शाब्दिक और गैर शाब्दिक दोनों ही प्रकार के संचार माध्यम उपयोग में लाए जाते हैं। यदि मानव को संचार प्राप्त न हो तो उसका जीवन अधूरा सा लगता है। अपने समाज में मानव कहीं संचारक के रूप में संदेश संप्रेषित करता है तो कहीं पे ग्राहक के रूप में संदेश को ग्रहण करता है। संचार प्रक्रिया में संचारक शाब्दिक संकेतों के रूप से उद्दीपकों को संप्रेषित कर ग्राहक के व्यवहार को बदलने का प्रयास करता है या श्रोता के व्यवहार को बदलने का प्रयास करता है। संचार केवल शाब्दिक नहीं होता बल्कि इसमें उन सभी क्रियाओं को भी सम्मिलित किया जाता है जिससे श्रोता प्रभावित होता है। संचार प्रक्रिया में संदेश का प्रवाह संचारक से श्रोता तक होता है और इसमें शामिल लोगों की संख्या के आधार पर संचार के प्रकारों का वर्गीकरण किया जाता है, क्योंकि मानव एक दो लोगों से एक किस्म का, किसी समूह या समुदाय के साथ अन्य किस्म का व्यवहार करता है। अतः इन सभी चीज़ों को देखते हुए संचार प्रक्रिया में शामिल लोगों की संख्या के आधार पर संचार प्रमुखतः चार प्रकार का होता है।
अब हम ये प्रकार जानेंगे कौन-कौन से हैं। पहला, इंट्रापर्सनल कम्युनिकेशन या अंतःवैयक्तिक संचार। दूसरा, इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन, अंतर्वैयक्तिक संचार या पारस्परिक संचार भी जिसे कहा जाता है। तीसरा है ग्रुप कम्युनिकेशन अर्थात सामूहिक संचार या समूह संचार जिसे कहते हैं। और चौथा है मास कम्युनिकेशन या जनसंचार। अब हम एक-एक प्रकार के बारे में थोड़ा विस्तार से चर्चा करेंगे। तो आज जिस प्रकार के बारे में हम चर्चा कर रहे हैं वह है अंतःवैयक्तिक संचार या INTRAPERSONAL COMMUNICATION। एक बार के लिए तो हमें ये लगता है कि इंट्रापर्सनल स्वयं के साथ व्यक्ति कैसे संवाद कर सकता है, तो इसके अंदर हम देखते हैं कि यह एक मनोवैज्ञानिक क्रिया है और मानव का व्यक्तिगत चिंतन और मनन है। इसमें संचारक या मैसेज देने वाला भी वही व्यक्ति है और श्रोता भी वही है, तो दोनों भूमिका जो है वो एक ही व्यक्ति को निभानी पड़ती है। अंतर्वैयक्तिक संचार मानव की भावना, उसके स्मरण, चिंतन या उलझन के रूप में हो सकती है। कुछ विद्वान स्वप्न को भी अंतर्वैयक्तिक संचार मानते हैं। इसके अंतर्गत मानव अपनी केंद्रीय स्नायु तंत्र अर्थात सेंट्रल नर्वस सिस्टम और बाह्य स्नायु तंत्र पेरिफेरल नर्वस सिस्टम का प्रयोग करता है। केंद्रीय स्नायु तंत्र में मस्तिष्क आता है, जबकि बाह्य स्नायु तंत्र में शरीर के अन्य अंग। इस पर मनोविज्ञान और चिकित्सा विज्ञान में पर्याप्त अध्ययन हुए हैं। जिस व्यक्ति का अंतर्वैयक्तिक संचार केंद्रित नहीं होता उसे समाज के अंदर जो है वो कई बार कम बोलने वाला व्यक्ति कहा जाता है। मनुष्य के मस्तिष्क का उसके अन्य अंगों से सीधा संबंध होता है। इस प्रकार के कम्युनिकेशन के अंदर हम देखते हैं कि मानव अपना तथा अन्य दूसरों का मूल्यांकन करता है। यह एक स्वचालित प्रक्रिया है। सामाजिक विज्ञान के अध्ययन की जितनी भी प्रणालियाँ हैं उन सभी का आधार वैयक्त-, अंतर्वैयक्तिक संचार ही है। इसकी प्रक्रिया व्यापक होने के साथ-साथ बड़ी रहस्यवादी होती है। अंतर्वैयक्तिक संचार के कई उदाहरण मौजूद हैं। शरीर में शारीरिक रूप से कई बार व्यक्ति काफ़ी मजबूत होता है, परंतु अंतर्वैयक्तिक संवाद अगर उसका कमज़ोर है तो वो दूसरों पे प्रभुत्व जमाने के लिए सिर्फ शाब्दिक संचार का ही प्रयोग कर पाता है।
इसी तरीके से विद्यार्थी सदैव अच्छे अंक पाने के लिए स्वयं के साथ में संचार करता रहता है। हम अपने आप को मोटिवेट कर सकते हैं कि नहीं, मैं यह कर सकता हूँ। अंतर्वैयक्तिक संचार एक शारीरिक और तांत्रिक, शारीरिक तांत्रिक क्रिया है जिसके चलते मानव में मूल्य, अभिवृत्ति, विश्वास, अपनापन इत्यादि का जन्म होता है। व्यावहारिक प्रक्रिया के आधार पर इसको भौतिक, अभौतिक अथवा अंतर्बाह्य रूप में विभाजित किया जा सकता है। इसमें मानव स्वयं को संचालित करता है, जीवन की योजनाओं को तैयार करता है, सुख दुख का एहसास करता है, अपने जीवन के लिए उपयोगी और आवश्यक आयामों का निर्माण भी करता है। तो ये इस तरीके से in this setting communication begins and ends with self, अर्थात ये हम ही से शुरू होता है और हम ही पे ख़त्म हो जाता है। The sender and receiver is the individual himself or herself. Communication occurs as a reflection upon ourself. यह हमारा अपने ऊपर ही एक तरीके का प्रतिबिंब है। हमारी स्वयं के साथ किस तरीके की रिश्तेदारी है, हमारा कैसा नाता है अपने साथ में और हमारे वातावरण के साथ में हमारा क्या संबंध है, वो भी INTRAPERSONAL COMMUNICATION के द्वारा जारी आ, होता है। What we think and feel is conditioned and controlled by our self view. जो हम सोचते हैं, हम महसूस करते हैं, वह अपने स्वयं के ओपिनियन के द्वारा हम बताते हैं। About how we perceive our action, achievement and failure. कई बार आपने देखा होगा कि ऐसा होता है, हम कोई कार्य करते हैं और उसके बाद में हम स्वयं ही ये महसूस करते हैं कि नहीं, इस काम को करने में मैंने उतनी तत्परता या उतना जो है अपना समय नहीं दिया या उस क्वालिटी का काम मैंने नहीं किया जो कि मैं कर सकता या कर सकती थी। तो यह क्या है, एक अंतः संवाद है आपका स्वयं के साथ ही, जहां आप अपना सेल्फ इवेल्युएशन भी करते हैं। हम अपने एक्शंस को भी देखते हैं। कई बार चीज़ें हमने अगर सही नहीं की हैं तो हमें तुरंत अंदर ही एहसास हो जाता है कि नहीं, ये गलत है। इसी तरीके से हमारे जो अचीवमेंट्स हैं, हमारे फेलियर हैं, उसका सबसे बेस्ट इवेल्युएटर जो है वो हम स्वयं हैं, क्योंकि हमें पता होता है कि हमने कितनी मेहनत की है उसके पीछे। Examples of INTRAPERSONAL COMMUNICATION are, इसके विभिन्न हम उदाहरण दे सकते हैं। Privately enjoy the beauty of life. हम अपने आसपास होती हुई विभिन्न घटनाओं को देखते हैं। पहाड़ है, पक्षी है, पक्षियों का चहचहाना है, बारिश की बूंदें हैं, मिट्टी की खुशबू है, ये सारी चीज़ें जो है उसके अंदर आपको किसी दूसरे व्यक्ति की आवश्यकता नहीं होती है, आप ये स्वयं ही एंजॉय करते हैं।
इसी तरीके से justify, defend our speech and action. हम कोई भी कार्य करते हैं या कुछ बोलते हैं, उसके बाद में हमें तुरंत ही खुद को रियलाइज़ हो जाता है कि क्या हमने ये सही किया या गलत। Analyse our behaviour, action, ideas and relationship. मान लीजिए कि आपके द्वारा कभी कुछ गलत बोले जाने पे किसी व्यक्ति का दिल दुखता है तो सबसे पहले उसका एहसास हमें स्वयं होता है कि नहीं, ये मैंने गलत कर दिया। Express different moods like joy, happiness, jealousy, anger as per the varied situation. अलग अलग स्थितियों में, परिस्थितियों में हमारा मूड, हमारे संवेग परिवर्तित होते रहते हैं। कोई चीज़ हमारे मन मुताबिक होती है तो हम बड़े खुश हो जाते हैं। मान लीजिए किसी ने वो कार्य ऐसे नहीं किया जैसा हम उससे अपेक्षा कर रहे थे तो हमें बुरा लगता है। कोई व्यक्ति हमसे आगे निकल गया, किसी की ज़्यादा प्रशंसा हो गई हमारे कंपैरिजन में, तो कई बार ईर्ष्या का भाव, जेलसी आ जाती है। कुछ गलती ना होने पर भी किसी के द्वारा अगर डांट दिया जाता है तो गुस्सा आ जाता है। तो इस तरीके से ये विभिन्न प्रकार की भाव भंगिमाएँ हमारे चेहरे पर आती हैं और वो INTRAPERSONAL COMMUNICATION का एक सशक्त माध्यम है। We therefore use INTRAPERSONAL COMMUNICATION as a means of, हम कहाँ कहाँ पे इसका प्रयोग कर रहे हैं। सबसे पहले सेल्फ एनालिसिस, आपका स्व मूल्यांकन, सेल्फ एश्योरेंस, अपने आप को आप एक ढाढ़स बंधाते हैं या आप स्वयं को एश्योर करते हैं कि ये जो मैंने किया है ये सही या गलत। सेल्फ मोटिवेशन, अपने आप को किसी चीज़ के लिए मोटिवेट करना, उत्साहित करना। कॉन्फिडेंस बिल्डिंग और मेंटेनेंस, आप अपने ऊपर विश्वास को बनाना और उस विश्वास को बनाए रखना। Self evaluation and self discovery, कई बार हम अपना जो है वो डिस्कवरी भी करते हैं कि अच्छा मैं ये भी कर सकता हूँ, तो कई नई चीज़ों की जानकारी भी हमें इंट्रोस्पेक्शन या INTRAPERSONAL COMMUNICATION के द्वारा प्राप्त होती है। It's a looking glass for self in terms of, इसमें हम अपने आप को एक कांच के अंदर जैसे देखा जाता है उस तरीके से देखते हैं अपने एक्सपीरियंस के साथ में कि हमें लोगों के साथ में किस तरीके के अनुभव हो रहे हैं, बिहेवियर, हमारा बिहेवियर कैसे बदल रहा है, हमारा दूसरों के साथ में संवाद करने का तरीका, हमारा व्यवहार कैसे बदल रहा है, यह भी इसके अंतर्गत आता है।
एस्पिरेशंस एंड जजमेंट, हमारी क्या आकांक्षाएं हैं, हम किस प्रकार से दूसरों के प्रति निर्णय लेते हैं, ये चीज़ें भी INTRAPERSONAL COMMUNICATION के अंतर्गत आती हैं। It helps in identifying the relationship, हम अपने आप को का मूल्यांकन कर सकते हैं कि हमारी जो दूसरों के साथ में संबंध हैं वो किस प्रकार के हैं, और इसका बेस्ट जज जो है वो व्यक्ति स्वयं होता है। इसी प्रकार से वैल्यूज़ या हमारे जो मूल्य हैं, क्या मैं किसी चीज़ को पाने के लिए किसी भी हद तक जा सकता या जा सकती हूँ, या मैंने कुछ अपने मॉरल वैल्यूज़ या मैंने कुछ अपने नैतिक गुण बना रखे हैं जिसके हिसाब से मेरे को उतना ही करना है जितना मेरा मन मुझे अलाउ करता है। तो इस तरीके से हमने देखा कि INTRAPERSONAL COMMUNICATION या अंतर्वैयक्तिक संवाद भी एक सशक्त माध्यम है संचार को प्रेषित करने का। धन्यवाद। नेक्स्ट क्लास में अब हम, अ, व्याख्यान के अंदर पढ़ेंगे INTRAPERSONAL COMMUNICATION या अंतर्वैयक्तिक संवाद के बारे में।